नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके channel education for better tomorrow में। आज हम आपको बताने जा रहे हैं UPSESSB PGT की जो वैकेंसी आई है 2595 पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए, उसके बारे में। आशा करते हैं आप सभी कोविड पेंडेमिक सिचुएशन में स्वस्थ होंगे, कोविड गाइडलाइंस का पालन कर रहे होंगे, मास्क सैनिटाइजर का उपयोग कर रहे होंगे। तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले जो चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ऐसे ही अपडेट्स भरी वीडियोज़ पाते रहने के लिए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, जिससे बाकी लोगों तक भी इन्फॉर्मेशन पहुंच सके, बाकी लोगों की भी हेल्प हो सके। चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। तो UPSESSB post graduate teacher recruitment 2021, इसमें 2595 2595 पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की वैकेंसी है, जिसका लास्ट डेट 1 मई कर दिया गया एक्सटेंड करके। इसमें आपको बताएंगे vacancy detail, educational qualification, eligibility criteria, pay scale, salary और इसको कैसे अप्लाई करेंगे उसके बारे में। तो सबसे पहले इसका इम्पोर्टेंट डेट्स है, वो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जो स्टार्ट होगा उसका स्टार्टिंग डेट है 16 मार्च 2021 और last date of registration and online application form का पार्ट 1 फिल करने का 1 मई 2021 है और last date of fee payment 3 May 2021, last date for submission of online application part 2 जो है एप्लीकेशन का उसका 5 मई 2021 है। Vacancy detail, post graduate teacher PGT, number of vacancy 2595 और पे स्केल 47,600 to 1,51,100, level 8 पे स्केल है इसमें। Post graduate teacher vacancy detail category wise आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा है और इसमें कैटेगरी वाइज सब्जेक्ट वाइज जो वैकेंसी डिटेल है वो यहाँ पे दिख रहा है आपको। वीडियो लंबा ना हो इसलिए हम स्क्रॉल कर रहे हैं, जिसको जो जो सब्जेक्ट का देखना है पॉज कर करके यहाँ से इंफॉर्मेशन देख सकते हैं। हम स्क्रॉल कर रहे हैं, इसको आप पॉज कर करके इंफॉर्मेशन देख लेंगे। Subject wise category wise information जो दिया गया है कि कितनी वैकेंसी है इसमें, कौन से कैटेगरी की, कौन से सब्जेक्ट के लिए, उसके बारे में। ठीक है, आप इसको पॉज कर करके देख लेंगे। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कैंडिडेट को पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए किसी भी रिलेवेंट सब्जेक्ट में, किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, और इसमें मिनिमम एज लिमिट जो है वो 21 ईयर्स है।
अब इसमें जो एप्लीकेशन फ़ी है जनरल OBC के लिए 200, माफ़ कीजिएगा, जनरल OBC के लिए 750 रुपये, EWS SC के लिए 450 रुपये और ST candidates के लिए 250 रुपये। और ये आप पे कर सकते हैं net banking, debit card, credit card और चालान के माध्यम से। अब इस वैकेंसी को आप कहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, तो इसके ऑफिशियल वेबसाइट www.upsessb.org या फिर http pariksha.up.nic.in पे 16/3/2021 से 11/4/2021, जिसको अब एक्सटेंड करके 1/5/2021 कर दिया गया है Part-I के लिए, एंड अप टू 15/4/2021 को एक्सटेंड करके 5/5/2021 कर दिया गया है Part-II के लिए। और इसमें जो Job Location है वो Utter Pradesh का होगा और सिलेक्शन जो है बेस्ड होगा रिटन टेस्ट और इंटरव्यू के ऊपर। तो इंटरव्यू होगा और रिटन टेस्ट होगा, पहले रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद इंटरव्यू होगा और इसके बाद मेरिट लिस्ट बनेगा। तो ये थी इन्फॉर्मेशन UPSESSB में जो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की वैकेंसी आई है 2021 की, उसके बारे में। आशा करते हैं आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी यूजफुल हुई होगी। ऐसे ही अपडेट्स भरी, इन्फॉर्मेशन भरी वीडियोज़ पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें जिससे इन्फॉर्मेशन बाकी लोगों तक भी पहुंच सके। कोविड गाइडलाइंस को फॉलो करें, मास्क और सैनिटाइज़र का उपयोग करें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।